कई बार हमको numbers को बड़ के अंदर convert करना होता है इसको हम Excel के अंदर VBA के थुरू कर सकते हैं बट यहाँ पर जो VBA वाला process होता है ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा मुश्किल होता है और अगर हम चाहें कि इसको हम manually type कर दें तो ये तो possibly नहीं हो सकता क्यूंकि हमारे पास जो data होता है वो बहुत ज़ादा होता है तो आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि कैसे हम numbers को word के अंदर convert कर सकते हैं without VBA यहाँ पर ये data set है हमारे पास इस data के अंदर हमारे पास Approx 1000 entries हैं अब इस process को हम Google Sheets के थ्रोप करने वाले हैं Google Sheets open कर लेंगे File के ओपर click करेंगे Import यहाँ पर हम upload के ओपर click करेंगे और जहाँ भी हमारी file होगी system के अंदर उसको हम select कर लेंगे Import data इसके ओपर click करेंगे जो भी हमारी sheet के अंदर data था वो यहाँ पर आ जाएगा अब यहाँ पर हम extensions के ओपर click करेंगे add-ons और get add-ons के ओपर click करेंगे यहाँ पर हम search करेंगे number text इसको open करेंगे और इसको install कर लेंगे यहाँ पर यह permission मांग रहा है इसको permission allow करेंगे यह install हो चुका है अब numbers को word के अंदर convert करने के लिए हम एक formula का use करेंगे तो formula होगा हमारा equal number text और जिस cell के अंदर हमारा number होगा उस cell का reference दे देंगे enter press करेंगे और यहाँ पर हम देखेंगे कि जो हमारा number है वो word के अंदर convert हो चुका है अब क्यूंकि data हमारे पास बहुत बड़ा है तो यहाँ पर हम इस dot के उपर double click करेंगे यह formula हमारा नीचे तक apply हो जाएगा इतना हो जाने के बाद इसको हम वापस Excel के उपर कैसे लेके जाएंगे यहाँ पर जो हमने formula use किया है इसको अभी हम Google Sheet में ही use कर सकते हैं इस formula को हम Excel Sheet के अंदर use नहीं कर सकते अगर हम इसको यहाँ से copy करके direct Excel Sheet के अंदर paste करेंगे तो यह हमको error show कर देगा तो इसको वापस Excel Sheet पे लेके जाने के लिए हम इस column को select करेंगे यहाँ पर हम click करेंगे तो पूरा column हमारा select हो जाएगा Ctrl-C press करेंगे right click करेंगे paste special और values only के उपर click करेंगे अब यहाँ पर हम देखेंगे कि जो हमारा formula था वो यहाँ से हटके खाली text ही रह गए हैं अब इस sheet को download कर लेंगे इसको download करने के लिए हम file के अंदर आएंगे download के उपर click करेंगे यहाँ पर different format हमको दिये गए है इन format के अंदर हम इस file को download कर सकते हैं अभी इस file को हम Excel के अंदर download करना चाते हैं हम Excel के उपर click करेंगे file हमारी download हो जाएगी इसको open करके देखते हैं यहां पर हम देख सकते हैं, हमारे पास जित्ते भी number थे, वो सारे word के अंदर convert हो चुके हैं, इस method का use करते हुए, हम अपने numbers को, numbers चाहे छोटे हो या बड़े हो, हम कुछ ही मिन्टों में इनको convert कर सकते हैं, इस वीडियो में बस इतना ही, वीडियो अगर आपके लिए helpful हो, तो वीडियो को like कर दें, ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए, चैनल को subscribe कर दें, मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के अंदर, thanks for watching.